चलिए दोस्तो चालू करते हैं आज की भी टेक निउस लेकिन दोस्तो टेक निउस चालू करने से पहले आपको धन तेरस की हारदिक शुपकामनाई जी हाँ, ये जो दिवाली है आपके लिए बहुत ही सुक्षांती लाए और हाँ बहुत सारा धन भी लाए यही मैं प्रार्थना करता हूँ भगवान से और एक बात आपको बताना चाहता हूँ दो साल continuous, non-stop काम करने के बाद दोस्तों मैं दो दिन की चुट्टी लेने वाला हूँ मंडे और टूजडे को कल की Tech News आएगी लेकिन मंडे और टूजडे को Tech News नहीं आएगी आएगी सीधा वेनस्डे को लेकिन कल की आने वाली है चले दोस्तों चालू करते हैं Tech News और Tech News में मैं आपको Technology के बारे में बताता हूँ कि क्या-क्या नई Technology आ रही है वैसे ही Omnivision नाम की एक कमपनी है यूएस में दोस्तों उन्होंने एक Guinness Book record हासिल किया है सबसे छोटा कैमेरा बनाने के लिए और यह जो छोटा कैमेरा है अगर मैं उसके dimensions आपको बताओ तो 0.575 into 0.575 0.575 into 0.575 into 0.0232 ऐसे इतना चोटा है मतलब आधा एमेम से भी कम है एक जगपे और दो जगपे 0.575 इतना चोटा है कि grain of sand होता है इतना है लेकिन इसका फाइदा क्या है दोस्तो medical area में इतना ज्यादा फाइदा है कि doctors आपकी जो veins या फिर arteries है उसके अंदर की भी चीजे देख सकेंगे ज्यादा अच्छी तर से diagnose कर पाएंगे और ज्यादा अच्छी तर से आपको ठीक कर पाएंगे technology is so useful दोस्तो 5G हमारे लिए अभी तक बहुत दूर है 2-2,5 साल है आने के लिए शायद उससे ज्यादा लेकिन Vivo ने एक patent हासिल किया है EU IPO मतलब European Union Intellectual Property Office इसमें उन्होंने रेइस्टर किया है 6G का logo 6G का logo इसका मतलब अल्रेडी काम चालू हो गया है वो 6G सबसे पहले लाएंगे ये clear है लेकिन सोचिए दोस्तों अगर आपको सबसे उपर रहना है तो ये करना पड़ता है अगले 5 साल के बाद क्या होने वाला है ये अभी जानके उसके उपर स्टेप्स लेने पड़ते हैं और भी वो कर रहा है और दोस्तों आप अगल नए हो तो बता दूँ मेरा नाम है और उन्प्रभुदेशा ही आप देख रहे हो और अगर नए हो पहली बार हमारे चैनल पर आये हो तो आपको ग्रैंड वेलकम करता हूँ स्वागत करता हूँ आपका लेकिन एक चीज़ करना बिल्कुल मत भूलिएगा सब्सक्राइब कीज़े बेल आइकन बजाईए और उन्होंने ये भी कहा है कि इस सेल की वईए से, इतने अच्छे सेल की वईए से हम सबसे नंबर वन प्रीमियम स्मार्टफोन भी है और प्रीमियम स्मार्ट तीवी त भी है इस मही ने या फिर इस कौर्टर में अच्छी बात है, OnePlus के अच्छे होते हैं products और वो बहुत सारे नई चीजे भी लाते हैं वैसे दोस्तो mclaren कितने लोगों ने लिया आज उसका sale था 70 minutes के लिए कल मैंने इसके बारे में बताया था कमेंट से बताइए कितने लोगों ने लिया mclaren edition और दोस्तों जियो ने आज announce कर दिये हैं उनके जियो फोन के लिए प्लान से जियो सिम काड के जो प्लान से वह तो अल्रेडी लाउंच हो गई जियो फोन पर चलेंगे और अच्छे प्लान से दोस्तो 75 रुपीज का बेस प्लान है जहां पर आपको दिन का 100 MB मिलेगा मतलब 28 डेस में 3 GB मिलेगा और एक प्लान है 1 GB सबकी वैलिडिटी 28 डेस की है और सबसे उपर वाला जो है वह 185 रुपीज का है जिसमें आपको 56 GB डेटा याने 2 GB पर डे मिल रहा है लेकिन यह सिर्फ जियो फोन के लिए दोस्तो लेकिन यह जियो तो प्लान्स बगएने लाँच कर रहा है लेकिन इंडियन टेलीकॉम इंडस्ट्री जो है यह जो टेलीकॉम आपरेटर से दूसरे जियो छोड़के उनको जटका लगा है जबर्दस्त जटका लगा है जिया सुप्रीम कोर्ट ने ओर्डर कर दिया यहां यह case बहुत दिनों से चल रहा था और यह बेसिकली ऐसा है कि non-telecom business जो है Airtel, Idea, Vodafone इनके इसमें से जो पैसा आता है उसके उपर जो tax वगे रहे हैं, liabilities वगे रहे हैं उसके लिए यह था और उनने का नहीं यह टेलको के नीचे ही आते हैं यह सब businesses और आपको taxes pay करने पड़ेंगे, यह बहुत बड़ा जटका है, already Jio के plans की वज़े सब लोगों ने पैसे या फिर उनके जो plans है वो कम कर दिये और उसकी वज़े से business कोई नहीं कर रहा है, profits कोई नहीं कमा रहा है, सोची है, सबसे बड़ा जटका लगा है Airtel को, जिनको कुछ 42,000 crores देने है, Idea, Voda, Voda idea, जो भी है यह दोनों, इनको 40,000 crore देने है, और Jio बहुत नया होने की वज़े से उनको ज्यादा देना नहीं पड़ रहा है, कुछ 14 crore, 14 crores only, दोस्तों, Counterpoint Research Company ने report निकाला है Q3 2019, मतलब 3rd quarter of 2019 में, इंडिया में कितने स्मार्टफोन बेचे गए, रेकॉर्ड किया ह दोस्तों, record 49 million, इतने स्मार्टफोन बेचे गए, अब तक का सबसे ज्यादा है, सबसे बड़ा record है यह, लेकिन दोस्तों, क्या आपको पता है कि बाकी के जो स्मार्टफोन, manufacturers है, brands है, उनका कितना market share है, Xiaomi Q3 2018 के comparison में 1% से कम है, last year 27% था, अब हो गया है 26%, Samsung आ गया है 23% से 20% पे, Vivo गया है 10% से 17% पे, लेकिन सबसे बड़ी जंप जो है, वो मारी है, Realme ने, 3rd quarter, last year, Realme का market share 3% था, पता अब कितना है, 16% मतलब, nearly 5 times उन्होंने जंप किया है, और मुझे लगता है कि next report जब आएगा, तो already Vivo को cross करके, वो शायद 18-19% पे चले जाएंगे, that's a big jump, Realme के लिए ये एक साल में करना, it's nothing more than astonishing, और हाँ दोस्तों, कल रात को हो गया है launch, Moto G8 Plus, और ये इंडिया में launch हो गया, इंडिया की price भी आ गई है, और thankfully ठीक ठाक price रखिये, मैं ऐसी नहीं कहूंगा कि बहुत ज़्यादा अच्छी है, ठीक ठाक price रखिये, 13,999 price है, और आपको प 64GB RAM, 64GB storage है, और price आई है, 14,000 रुपए, क्या लगता है आपको, रैसे 665 के phone आजकल 9 और 10,000 में मिल रहे है, लेकिन ठीक है, Android One Experience के लिए आप इसके पास देख सकते हैं, और दोस्तों, ब्राजील में launch हो गए है, Moto E6S and Moto G8 Play, जी हाँ, ये जो phones है, Helio P70, इस प्रोसर पे आते के नीचे होगा, अगर आप G8 Plus की price compare करते हो, तो obviously these will be under 10,000, और दोस्तों, foldable smartphones में सभी उतर रहे हैं, जो ज़्यादा smart phones नहीं बनाते हैं, वो भी उतर रहे हैं, TCL ने showcase कर दिया है, उनका foldable smartphone, ये concept ही है, कहूंगा, लेकिन थोड़ा अलग है, dual fold है, इसका मतलब Z जैसे होता है, और खुलता है, और बड़ा 10 इंच की screen हो जाती है, interesting concept है, नहीं नहीं चीजे smartphone manufacturers try कर रहे हैं, और ये अच्छी बात है, क्योंकि जब आप try करोगे, तो आप ज्यादा अच्छी तर से बना पाओगे, अभी तक एक देड़ साल मुझे भी लगता है, ये technology mature होने के लिए time ह है, लेकिन आएगा जरूर, एक देड़ साल में अच्छा, usable, foldable smartphone हमें मिलने वाला है, इतना मैं कहता हूँ, दोस्तों, इतने सारे लोग PUBG खेलते हैं, तो मैंने कहा आपको एक news देदू, और ये update की news है, अभी अभी एक update आया था, और next update, PUBG का 0.16, ये वाला जो है, ये आने डिसेंबर 16 को, बतलब ज्यादा दूर नहीं है, एक देड़ महिना है, अभी अभी तो आया था, last update, और इसमें Erangel 2.0, ये आने वाला है, ये बेसिकली नया मैप है, और इनके जो ग्रास वगेर है, उसमें ज्यादा अच्छी तर से उन्होंने काम किया हुआ है, ज्यादा अ इंटर्व्यू में बताया कि इंडिया इस नाट रेड़ी फोर देर लैप्टॉप्स, I don't know, seriously, उन्होंने रीजन ये बताया कि जो चाहिना में हमेरे लैप्टॉप्स है, वो 40-50,000 के करीब आते हैं, और इंडिया में लोग जो है खरीते हैं, मतलब जो प्राइज रेंज है जहां पर सबसे ज्यादा लैप्टॉप्स खरीते हैं, वो है 25-30,000, और उन्होंने ये कहा कि इतना डिस्रप्शन अभी तक हमारे लैप्टॉप्स में नहीं आया है, जब हम कर पाएंगे तभी हम इंडिया में उसे लांच करेंगे, इंडिया में लोग 1,65,000 का सैमसंग फो जरूर बताइएगा पूल्स में. का नाम लेने का, जी हाँ, कल के हमारे तीन सूपरस्टार फीचर्ड कमेंडर्स हैं, निवेदिता पोद्दार, राज गुड़ू, और सोमेश लड़ू, ओ, गुड़ू एंड लड़ू, राइमिंग, राइमिंग नेम्स, एनिवेज थैंक्यू, जबर्दस कमेंट्स डाले आपने, ऐसे ही कमेंट्स डालते रही है, हम ऐसे ही कमेंट्स पढ़ते रहेंगे, ऐसे ही आपका नाम लेते रहेंगे, यू आर आर सूपरस्टार्स, जी हाँ, चलिए दोस्तों, आज की हमारे ट्राइग नेम्स एपिसोड नंबर 554 खतम होती है, इधर ही अगर अच्छी ल शुक्सा अच्छी क्या देकर आ थोड़ा थोड़ा, बोल्दा खत्वर्ण करोड़ा, यू मैं बगई तलस नहोते लीटा, यू शो खत्यू